हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको ले चलूँगा अपने साथ हॉस्पिटल, जहां मैं ऑपरेट से पहले क्या-क्या तैयारी करता हूं और उससे पहले मैं एक अच्छा हेल्दी ब्रेकफास्ट जो मेरा रूटीन में होता है, banana, oats, milk and protein with water. और हेल्दी ब्रेकफास्ट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मैं हूँ Ortho OT में, जहाँ पे केसेस बहुत लंबे चलते हैं। तो दोस्तों ब्रेकफास्ट कंप्लीट करने के बाद रेडी होकर मैं पहुँच गया अपने हॉस्पिटल। और दोस्तों ये है ट्रॉमा वार्ड जिसका मैं इंचार्ज हूँ और बीइंग इंचार्ज बहुत सारी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं जो मुझे फुलफ़िल करनी पड़ती हैं। और अब मैं आपको ले चलता हूँ TRAUMA OT के अंदर। और दोस्तों ये जो आप ग्रीन शीट्स देख रहे हैं, इसमें हमारे इंस्ट्रूमेंट ट्रे के अंदर डबल शीट हम बांध के इसको ऑटोक्लेव करते हैं। ऑटोक्लेव का मतलब एक हमारे पास मशीन होती है जिसके अंदर हम इसे डाल के रख के हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे इसको हीट देते हैं ताकि कोई भी जो इन्फेक्शियस जर्म बैक्टीरिया है वो मर सके और पेशेंट को किसी भी तरह का इन्फेक्शन ना हो सके ऑपरेशन के बाद। जो बाहर वाली शीट होती है उसे मैं टच कर सकता हूँ, पर जो अंदर वाली शीट है जो आप देख रहे हो, और उसे मैं ग्लव्स पहन के ही उठाऊंगा क्योंकि ये स्ट्राइल है। और दोस्तों हम एसेप्टिक टेक्निक ही यूज़ करते हैं कोई भी ऑपरेट में ताकि पेशेंट को किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन ना हो। उसके बाद दोस्तों ये है एक जो मेरा मेन टेबल है, ये टेबल कुछ बड़ा है तो सबसे पहले मैं ग्लव्स डालता हूँ ताकि जो भी इंस्ट्रूमेंट हमारे स्ट्राइल है उसे मैं स्ट्राइल टेक्निक से, एसेप्टिक टेक्निक से इस टेबल के ऊपर रख सकूं, सो that जब ऑपरेट होता है तो मुझे इजी रहे यहाँ से इंस्ट्रूमेंट पिक करने के लिए, क्योंकि ऑपरेशन के टाइम अगर मैंने पहले तैयारी कर रखी होगी तो इजी रहेगा मेरे surgeon के लिए और मेरे लिए। तो टेबल पे पॉलीड्रेप शीट डालने के बाद, दो स्टेराइल शीट बिछाने के बाद ये लास्ट में थर्ड शीट डालता हूँ बिल्कुल सेंटर में। और ये दोस्तों ये शीट्स जो मैंने डाल रहा हूँ ये भी ऑटोक्लेव हो रखी है। हमारे पास ड्रम्स होते हैं स्टील के जिसके हम अंदर इसको सामान को पकाते हैं। और जैसे मैंने आपको कहा था कि मैं ग्लव्स डाल के ही जो सेकंड वाली शीट है उसको पिक करूँगा और ये हमारी इंस्ट्रूमेंट की ट्रे है। और जो अंदर वाली शीट थी उसको मैं तय करके रख देता हूँ सो that in case अगर शीट की शॉर्टेज हो गई ड्यूरिंग the case तो मैं इन शीट्स को यूज़ कर सकता हूँ। और एक एक करके दोस्तों मेरे पास पांच ट्रेज हैं जिसको मैं अनरैप करूँगा और ट्रे को रखूँगा। उसके बाद दोस्तों मैं ड्रम से निकालता हूँ गाउन, शीट्स, कट शीट्स हैं हमारे पास जो हम सर्जरी में यूज़ करते हैं और गाउन यूज़ करते हैं। और दोस्तों ये है पॉलीड्रेप शीट्स, दो पॉलीड्रेप शीट मैं यूज़ करता हूँ हर केस के अंदर। One is for the trolley, जो और ये जो मैं अभी लगाऊंगा ट्रॉली केस के लिए। आज जो केस है एक छोटा माइनर केस है के वायरिंग का, तो के वायरिंग हम करेंगे।
और ट्रॉली लगाने से पहले मैं डालता हूँ पॉलीड्रेप शीट, फिर उसके बाद एक स्टेराइल ग्रीन शीट और इसके ऊपर मैं रखूँगा अपने सारे इंस्ट्रूमेंट। तो पहले मैंने रखा एक छोटा सा बाउल और अब मैं बनाऊँगा एक स्पंज, छोटे से कॉटन बॉल्स के हलवा आप, और ये मैं कॉटन बैंडेज की छोटे छोटे बॉल्स बना लेता हूँ। जो ऑपरेट साइट होती है उसको हम पेंट करते हैं, यानी कि बीटाडीन से उसको डिसइनफेक्ट करते हैं। तो ऐसे लगभग कोई मैं 10 से 12 बॉल्स बना के रख लेता हूँ एक बाउल में, और उसके बाद शीट्स रखता हूँ, पॉलीड्रेप रखता हूँ, और जो जो मुझे इंस्ट्रूमेंट चाहिए, ये है वायर बैंडर और ये है टावल होल्डर। दोस्तों अगर आप Operation Theater से रिलेटेड या मेडिकल से रिलेटेड कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये है ड्रिल मशीन जिसे हम यूज़ करते हैं ड्यूरिंग आवर ऑपरेशंस, और इसे भी डिसइनफेक्ट करना बहुत ज़रूरी है जो हम रोज़ करते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कई बार फ्रेंड्स केसेस काफ़ी लंबे हो जाते हैं, काफ़ी हेक्टिक हो जाते हैं काइंड ऑफ, तो स्वेटिंग बहुत होती है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, टेक केयर।